वेलकम टू टेक एशपट, स्वागत आप सभी का साइस फ़लो इलेक्रिक की बिल्कुली नई दुनिया में इलेक्रिक गानियों को तैजी से बलावा दिया जा रहा है यही बजह है कि देश में लगातार नई इलेक्रिक कार से लेकर इलेक्रिक स्कूटर और इलेक्रिक बाइक तक आ रही है अगले साल तक देश में इलेक्रिक गानियों का सफर एक नए लेवर पर पहुंच जाएगा क्योंकि साथ 2020 तक यहां इलेक्टिक सुपर बाइक से लेकर आर्टिफिशल इंटेलिजेन्स लेस इलेक्टिक बाइक और कुछ स्टाइलिस्ट लुक वाले इलेक्टिक स्कूडर तक आने वाले हैं यह इलेक्टिक टूविलर्स बजाज तिवीस पर हिरो जिसी बड़ी कमनियों से लेकर नए श्टाटिफ कमनियों तक के हैं आएए आपको साथ 2020 की सबसे शांदार इलेक्टिक स्कूडर दिखाते हैं इसी को जलते इतलिकी इलेक्रीक स्कुडर बनाने वाली कमी आसकोल ने असकोल ES3 नाम से एक घासु स्कुडर पेश किया है असकोल एक टुविलर इलेक्रीक वहिकल कम्णी है इस कम्णी ने ऐसे और भी दो मडल मार्किर में उता रहे हैं जो आसकोल से मिलते जूलते है इसकोल ES1, ES2 और ES3 नाम से तीन वर्जन में कमाल की स्कूडर पेश की है इसके साथ ही ES Pro 4.5 और ES Pro 70 बिजनेस यूज़ के लिए डिजाइन किया गया है ये तीनों स्कूडर दिखने में भी स्मार्ट और चलने में भी स्मार्ट लगते हैं इसकोल कमनी ने 2015 में ES Series Green Pig Sight कहीं पूरसका जीते है पावर और स्पेस्विकेशन की बात के लिए तो इसकोल ES3 में 27W की बूचलेस परमेनेट मेगनेट इलेक्टिक मोटर और 130 NM का टोक दिया गया है टोप स्पीड की बात करें तो इस स्कूडर को 16 किलोमेटर पर हरकी स्पीड से दोड़ाया जा सकता है इसके लबा स्कोल ES3 में 1.4 KWS की रिमूबल लिथिया मायन बेटरी दी गई है जिससे एक बर फुल चार्ज करके 96 किलोमेटर तक 90 ब्राइड ले सकते हो चार्जिंग समय की बात करें तो असकोल ES3 की बेटरी को चार्ज होने में साले तिन घंटे का समय लगता है सिटिंग के बिसिटि की बात करें तो इस स्कूडर में दो लोग आराम से बेड़ सकते हैं और दोनों सीट काफी कमफरटेबल दी गई है इस कलवा सकोल ES3 की फ्रेम को स्टील क्यूबलर मटेरियल से बनाए गया है असकोल ES3 स्कूडर के फ्रेंट में हाइड्रोलिक टेलिस्कोपिक फॉर्क सस्पेंशन और रियर में मोनोशक अब्सर्बर दिया गया है ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इस स्कूडर के फ्रेंट में हाइड्रोलिक टेलिस्क 220 mm और रियर में 140 mm drum break दिया गया है इसके लाव सकोल ES3 के फ्रेंट एंड रियर टायर 16HQ दिया गया है अस्कुल के फ्रंट में फुल LED लाइटिंग, हुरियर में LED टेल लाइट के साथ LED इंडिकेटर्स दे गिये है Dimension की बात करे तो इस स्कुटर का विल बेस, 1830 mm, seat height, 1030 mm के साथ 245 kg, maximum allowable weight दिया गिया है ओलवर ये स्कुटर, दूसरी स्कुटर से काफी अलग डिजैन किया गया है अस्कुल स्कुटर में कहीं exercise दी गई है, जिसे top case, baggage rack, basket, lock, windshield के साथ और भी बहुत कुछ दिया गया है तो गाईस इटलिक ये स्कुटर आपको कैसी लेगे हैं मैं कमेंट करका ज़रूबत है वीडियो अच्छे लेकर लाइक कर दीजिए, और अब तक आपने अमरी चेनल टेक केस्ट पर को सबस्रेब नहीं के तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, टेक केर, बाई